हेलो फ्रेंड्स, helpingmumma के सभी व्यूअर्स का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कुछ बच्चे कुछ एक्टिविटी जैसे कि चलना, उठना, बैठना, दौड़ना बहुत जल्दी सीखते हैं, मगर कुछ बच्चों को थोड़ा टाइम लगता है। वो धीरे धीरे हर एक्टिविटी सीखते हैं, थोड़ा ज़्यादा टाइम लेते हैं बाकी बच्चों से। मगर आपको टेंशन नहीं लेनी, अगर आपका बच्चा थोड़ा टाइम ले रहा है तब आपको बच्चे पर जोर नहीं डालना। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि bache ko chalna kaise sikhaye, jaldi chalna kaise sikhaye। मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी, अगर आप ये फॉलो करेंगे तब आपका बच्चा जल्दी चलना ही क्या दौड़ना स्टार्ट कर देगा। इसीलिए अगर आप ये टिप्स फॉलो करेंगे तब आपका बच्चा डेफिनेटली जल्दी चलना सीख जाएगा। और मैं इसमें आपको कुछ प्रिकॉशन यानी कि सावधानियां बताऊंगी जो आपको बच्चे को चलना सिखाते वक्त ध्यान में रखनी है, जो बहुत ज़रूरी है। और इसमें मैं आपको ये भी क्लियर करूंगी कि अगर आपका बच्चा ज़्यादा टाइम हो गया है, नहीं चल पा रहा, तब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए कि नहीं और कब जाना चाहिए, इस वीडियो में पूरी डिटेल से बात करेंगे। तो वीडियो को स्किप किए बिना पूरा ज़रूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं टिप्स की। वो कौन से टिप्स है जिससे आपका बच्चा जल्दी चलना सीख सकता है। सबसे पहला टिप्स आता है बच्चे की मसाज। मसाज बच्चे को डेली देनी चाहिए। आपको पता ही होगा कि जब बच्चा न्यू बॉर्न होता है तब से बच्चे की मसाज शुरू कर दी जाती है। अगर आप बच्चे की प्रॉपर मसाज करोगे, स्पेशल उसकी टांगों की, तब बच्चा जल्दी चलना सीखता है, क्योंकि उससे उसके मसल जो होते हैं वो एक्टिव होते हैं और बच्चा ज़्यादा चुस्त होता है और जिससे बच्चे को चलने में हेल्प मिलती है। इसीलिए बच्चे की मसाज करना बहुत ज़रूरी होता है, स्पेशली लेग्स की। उसकी प्रॉपर मसाज अगर नहीं होगी तब आपका बच्चा चलने में देरी कर सकता है। आप लेग्स की प्रॉपर मसाज मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो, उसका वीडियो मैंने अपने चैनल पर दिया है, आप वहाँ से बच्चे की मसाज करने का वीडियो देख सकते हो। आपको वहाँ प्रॉपर मसाज करने का तरीका मिल जाएगा। उसी तरीके से अगर आप मसाज करोगे तब आपका बच्चा जल्दी चलना सीख सकता है। बच्चे की डेली मसाज कीजिए उस तरह से, तो देखिए आपका बच्चा कितनी जल्दी चलना सीख सकता है। नेक्स्ट टिप ये है कि बच्चे को टमी टाइम ज़रूर दीजिए, क्योंकि टमी टाइम देना बच्चे को बहुत ज़रूरी होता है। आपको बच्चे को पेट के बल लिटा देना है। आप देखोगे कि बच्चा कितना खुश होता है, वो अपने हाथ पैरों को आगे जोर जोर से करने की कोशिश करता है, जोर लगाता है, जो बहुत ज़रूरी होता है बच्चे के लिए। वो जितना जोर लगाएगा उतने उसके मसल जो होते हैं वो खुलते हैं, वो बहुत ज़रूरी होता है। इसीलिए बच्चे को थोड़ा टमी टाइम ज़रूर दीजिए, ये बहुत ज़रूरी है जब बच्चा छोटा है। नेक्स्ट टिप ये है कि जब बच्चा सिक्स मंथ कंप्लीट कर लेता है तब बच्चा बहुत प्रॉपर तरीके से बैठना शुरू कर देता है। आप तब बच्चे को फ्लोर यानी कि फर्श पर बिठा कर ही खिलाएं। वो जितना खेलना चाहता है उसे फर्श पर बैठ कर ही खेलने दीजिए, उसे बेड पर कम रखिए, क्योंकि बच्चा सिक्स मंथ के बाद नई नई काफ़ी एक्टिविटी सीखता है और बच्चा अगर फर्श पर नीचे खुले में बैठेगा तब वो ज़्यादा एक्टिविटी करता है। उसके आसपास उसके सभी टॉय रख दीजिए और उसे खेलने दीजिए। वो जैसे खेलता है, वो कभी टॉय को फेंकता है, उठाता है, ऐसी एक्टिविटी करेगा अगर वो नीचे बैठकर, तभी बच्चा जल्दी चुस्त होता है और उसकी एक तरह की एक्सरसाइज होती है इस तरह की, क्योंकि बच्चा कुछ चीज़ें पकड़ कर खड़ा भी होगा, बैठेगा भी बार बार, और इससे भी बच्चे की जो लेग्स होती हैं वो चलने के लिए तैयार होती हैं, जो बहुत ज़रूरी होता है। जब बच्चा अपने आप से खड़ा होता है तो वो सबसे अच्छा होता है। इसीलिए बच्चे को जितना हो सके फर्श पर बिठा कर ही खिलाएं तो सबसे अच्छा है। उसके आसपास उसके टॉय रख दीजिए ताकि वो अपने टॉय को अच्छे से खेले, कभी उसे फेंके कभी उठाए, ऐसा ज़रूर कीजिए। ये भी बच्चे के चलने में बहुत हेल्प करती है। नेक्स्ट टिप ये है कि आप बच्चे को पुश टॉय ला कर दे सकती हो। वो टॉय भी काफ़ी अच्छा होता है बच्चे के लिए, क्योंकि उसे बच्चा अपनी मर्ज़ी से चलाएगा और जब उसका नहीं मन करता वो बैठ जाता है नीचे। इसीलिए वो टॉय सबसे अच्छा होता है, क्योंकि वो टॉय से बच्चा इंडिपेंडेंट होता है, बच्चा जैसे जैसे चाहे उसे चला सकता है। इसीलिए वो टॉय भी बच्चे को आप दे सकती हैं। वॉकर से ज़्यादा मैं उसे ही कहूँगी, अगर आप बच्चे को वो देंगे, वो काफ़ी डिज़ाइन में आता है, अलग अलग डिज़ाइन में, वो अगर देंगे तब उससे भी बच्चा जल्दी चलना सीखता है। वॉकर भी देना सही है, मैं ये नहीं कहूँगी कि वॉकर ना दीजिए, मैंने भी अपने बच्चे को दी थी, उससे बच्चे का कॉन्फिडेंस बनता है, बच्चा एक्टिव होता है वॉकर से। आप वो भी दे सकती है मगर कुछ टाइम के लिए, क्योंकि एक रिसर्च में ये भी पाया गया है कि वॉकर से चलने वाले बच्चे बाकी चलने वाले बच्चों से नॉर्मल जो चलना सीखते हैं उनसे देरी में सीखते हैं। जो वॉकर चलाते हैं वो बच्चे थोड़ा लेट चलना सीखते हैं। इसीलिए बच्चे को जितना हो सके वॉकर के बिना ही चलना सिखाएं तो सबसे अच्छा है। जब आप बच्चे को चलना सिखा रहे हैं तब आपको बच्चे को नंगे पैर ही चलना सिखाना है, क्योंकि अगर बच्चा आपका नंगे पैर चलना सीखता है तब उसके पैरों की ग्रिप फर्श पर बनती है, उसकी पकड़ बनती है पैरों की। इसीलिए बच्चे को नंगे पैर ही चलना सिखाएं, उससे बच्चा आराम से चल लेता है। अगर आप बच्चे के पैरों में जूते डाल दोगे तब उसके फर्श के साथ वो ग्रिप नहीं बनती। इसीलिए बच्चे को जितना हो सके बिना जूतों के ही चलना सिखाएं, वो ही सबसे सही है। बच्चे को अगर आप सिखाने जा रही हो चलना, वो सबसे सही तरीका है। आप बच्चे की फिंगर्स को पकड़कर उसे चलना सिखा सकते हो, वो धीरे धीरे आगे चलेगा। तब अगर जब बच्चा चले तब आप क्लैप ही कर सकती हो, खुश हो सकती हो, तब बच्चा सोचेगा मैंने बहुत अच्छा काम किया, तो बच्चा वही काम दोबारा दोहराता है। इसीलिए ऐसा बच्चे को एनकरेजमेंट मिलती है, उसे खुशी मिलती है, उसे उत्साह मिलता है अगर आप क्लैपिंग करते हो। इसीलिए बच्चे के लिए ऐसे छोटे छोटे मोमेंट ज़रूर क्रिएट करते रहे ताकि बच्चे में आपके कॉन्फिडेंस आए, जो बहुत ही ज़रूरी है। जब आप बच्चे को फर्श पर खेलने के लिए छोड़ते हैं तब वो क्रॉलिंग भी सीख जाता है खुद ही, क्योंकि वो फर्श पर लेटेगा, चीज़ों को पकड़ेगा तो आगे मूव होता है, तब वो धीरे धीरे ऐसे क्रॉलिंग सीख लेता है। इसी तरह अगर आप बच्चे को नीचे फर्श पर रखते हो तब वो जल्दी ही चलना सीख जाता है। इसीलिए बच्चे को खुले में ज़्यादा सिखाएं जब आप उसे चलना सिखा रही हैं। आप देखोगे कि आपका बच्चा कितना जल्दी सीख जाता है। अब बात करते हैं प्रिकॉशन की, आपको किन बातों का ध्यान रखना है बच्चे को चलना सिखाते वक्त। सबसे पहली प्रिकॉशन तो ये है कि जब आप बच्चे को फर्श पर बिठा रही हैं तब आपको उसके आसपास ऐसी चीज़ें नहीं रखनी जो जिससे उसे चोट लग सके, और इसीलिए उन सभी चीज़ों को उठा दीजिए जिससे बच्चे को कोई भी हानि हो सकती है। नेक्स्ट टिप ये है कि जब आपका बच्चा फर्श पर बैठा है तब आपको बच्चे पर पूरी नज़र रखनी है, वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, आपको पूरा ध्यान देना है उस पर, क्योंकि अगर बच्चा गलती से ही कोई चीज़ मुंह में डाल ले तब आपके बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए बच्चे पर पूरा ध्यान उस समय ज़रूर दीजिए जब आपका बच्चा नीचे बैठकर फर्श पर खेल रहा है। नेक्स्ट प्रिकॉशन ये है कि जब आपका बच्चा वॉकर या पुश टॉय चला रहा है तब भी आपको बच्चे पर पूरे ध्यान देना है, क्योंकि बच्चा कहीं सीढ़ी तरफ ना चल जाए इसका ध्यान रखिए, या कोई ऊंची नीची जगह है वहाँ पर ना चल जाए, इससे बच्चे का गिरने का खतरा हो सकता है। इसीलिए उस टाइम भी आपको बच्चे के साथ ही रहना है। बच्चे को जितना हो सके टाइम ज़्यादा दीजिए, तभी आपका बच्चा हर एक्टिविटी में अव्वल रहेगा, यानी कि सबसे पहले नंबर पर रहेगा। इसलिए इसलिए बच्चे की हर एक्टिविटी में माता पिता का योगदान होना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए बच्चे को जितना हो सके उतना ज़्यादा समय दीजिए। और अब बात करते हैं डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए। अगर आपका बच्चा अठारह मंथ से ऊपर हो गया और नहीं वो चलने की कोई भी ट्राई नहीं कर रहा, तब आप अपने डॉक्टर को जाकर ज़रूर दिखाएं, तब उसे कोई प्रॉब्लम हो सकती है जिसके कारण वो चल नहीं रहा। ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने उसी समय डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि अगर वो कोई भी एक्टिविटी नहीं कर रहा है, ना खुद से खड़ा हो रहा है, ना आगे बढ़ रहा है, तब डॉक्टर के पास जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत टाइम हो गया है। अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं एक बार, वो आपको उस समय जो सही होगा वो बताएंगे। ये बहुत ज़रूरी है, आपको डॉक्टर के पास टाइम पर जाना बहुत ज़रूरी है, इसलिए डॉक्टर के पास जितना हो सके उतनी जल्दी जाएं। तो ये थे कुछ टिप्स जिससे आपका बच्चा जल्दी चल सकता है। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक ज़रूर कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ में बेल को क्लिक करना ना भूलें, ताकि आप मेरी हर वीडियो सबसे पहले देख सकें। अपने फ्रेंड्स को से ज़रूर शेयर कीजिए और ऐसे HELPING MUMMA चैनल पर बने रहें। Thank you.